आज़े के इस वीडियो के अंदर हम लोग देखेंगे स्टॉक मार्केट हॉलिडेस नवंबर 2023 के अंदर जैसे के आपको पता है नवंबर का मेना शुरू हो चुका है और उसी के साथ हम लोग देखने वाले हैं कितने हॉलिडेस इस पार देखा जा सकता है स्टॉक मार्केट के अंदर जैसे कि आपको पता है इस मैने आके दिवाली भी है तो हैंपे मुहरत ट्रेडिंग भी होने वाला है जिस वज़ेसे हैंपे बहुते जादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ट्रेडर्स को जानने के लिए कि किस दिन के अंदर हैंपे हॉलिडे मिलने वाला है अगर हम आके बात करें नवंबर 2023 के बारे में तो करीबन 10 दिन का हॉलिडे मिलने वाला है जिसके अंदर हम लोग देख सकते हैं जो फेस्टिवाल है उस वज़े से भी हैंपे वीकेंड ओफ मिलेगा चले हमपे देख लिए कब कब हमें स्टॉक मार्केट बंद होता हुँ नदर आ सकता है तो पहले हमें देख सकते हो November 14 जो के दिवाली है तो उस वज़े से हम पे स्टॉक मार्केट खलोज रहेगा और फिर November 27 जो के मंडे रहेगा तो उसकी दिन के अंदर हैंपे गुरुनानक जैनती भी आने वाला है तो उस दिन भी आपको हैंपे होलिडे मिल सकता है तो दो दिन हैंपे कंफर्म हो गया और फिर हैंपे अगर गोवर्मेंट होलिडे या फिर कुछ भी अननेसेसरी आके कुछ भी हैंपे ओकेशन हो जारी हो सकता है अब अगर हम लोग यहां पर देखते हैं जो नॉर्मल weekend holiday है जैसे कि Saturday Sunday तो यहां पर आपको करीबन 4-5 Saturday Sunday holidays मिलेगा जैसे कि हैं पर November 4th और 5th Sunday और Saturday है तो उस वजे से हैं पर आपको holiday मिलेगा फिर November 11 और 12 को आपको हैं पर holiday देखने को मिलेगा और नवंबर 18 और 19 और लास्ट में हैं आपे हैं नवंबर 25 और 26 जो के इस महिने का लास्ट होलेडे आपको मिलेगा ट्रेडिंग के लिए तो हैंपे उमीद है आपको जानकरी मिल गया होगा कि कब-कब हैंपे होलेडे होने वाला है अगर आपको चाहिए नेक्ट मेने का अपडेट तो आप इस चैनल को सब्सक्रेब कर सकते हूँ और कोई भी नया खबर आएगा तो आपको इस चैनल के अंदर मिल जाएगा मिलते हैं गले वीडियो में थैंक इफा वाचिंग दिस वीडियो गैस थैंक यू